ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, हर हर महादेव। बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत सादगी है आज हवा में। बस नाम भर लेने से अगर आपकी दुविधा, आपकी चिंता और आपकी खुशी जो है दुगनी हो जाए तो समझ जाना महादेव आपको जानते हैं, उनके दिल में आप बसते हो और आप जब भी उनको पुकारो वो जवाब ज़रूर देते हैं। तो चलिए इसी फीलिंग के साथ आज की रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स को मैं बताऊंगी, वर्तमान की जो उनकी भावनाएं हैं वो बताने की कोशिश करूंगी। तो दिल थाम के बैठना, उनके बारे में आज जो भी मैं बताने जा रही हूँ ये बिल्कुल सही होगी। रीडिंग आपसे रेजोनेट करेगी, डोंट वरी अबाउट दैट, ठीक है। जनरल रीडिंग है, जेंडरलेस रीडिंग है, मेल और फीमेल्स दोनों के लिए है। तो आए हो तो कुछ लेके ज़रूर जाना, इस रीडिंग का फीडबैक दे के मुझे ज़रूर जाना। तो चलिए शुरू करती हूँ। जितना हो सके इस पर्सन को आप पूरे दिन में याद करते हो उतना ही आप इस समय इस रीडिंग के वक्त याद करो। इमेजिन करो कि ये पर्सन अभी आपके साथ होते तो कैसा होता। उनके साथ जो पल बिताना चाहते हो या फिर जो पल बिता चुके हो उसके बारे में सोचो, या उनकी कोई कड़वी याद भी है वो अपने दिल में रखना, पर अभी सिर्फ और सिर्फ ऐसी चीज़ें सोचो जिससे मुझे मदद मिले, जैसे मैं इस पर्सन को जान पाऊँ, ठीक है। बहुत बहुत ही प्यारी एनर्जीज यहाँ पे आ रही है। शायद आपको विश्वास नहीं होगा जो मैं आपको आज बताने वाली हूँ, क्योंकि ये रीडिंग बहुत ही अनएक्सपेक्टेड है। जैसा कि आपका सेपरेशन यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है, जैसा कि आपका सेपरेशन, फिर से रिपीट कर देती हूँ, ये रीडिंग बहुत ही यूनिक है। इससे पहले मुझे माय गुडनेस पोस्टपोनमेंट समझ गई, पूरी तरीके से समझ गई। अब मैं आपको बताती हूँ यहाँ पे हो क्या रहा है। ध्यान से देखो, ठीक है। रीडिंग पे आप फोकस करो और प्रणाम करो इस एनर्जी को, डिवाइन एंजल्स को जो हमें गाइडेंस दे रहे हैं। देखो एक चीज़ बोलूँ, इतनी ज़्यादा डिले हो रही है ना यहाँ पे चीज़ें, ठीक है, इतनी ज़्यादा डिले हो रही हैं कि मैं क्या बताऊँ। सबसे पहले मैं आपके पर्सन की कुछ ऐसी बातें आपको बताती हूँ जो मुझे बिल्कुल रीडिंग स्प्रेड करते हुए दिख गई। आपका जो रिश्ता है ना, या फिर आपका जो कनेक्शन है इस पर्सन से, वो ऊपर ऊपर का नहीं है। आप गलत फहमी में हो अगर आप सोच रहे हो कि ये पर्सन सिर्फ ऊपर ऊपर से ही आपके साथ हैं या फिर ये पर्सन सिर्फ बस टाइम पास करने के लिए आए थे, ऐसा नहीं है। आप, आप सोच नहीं सकते ये आपसे किस लेवल पे कनेक्ट होना चाहते हैं। आप सोच नहीं सकते, आपकी सोच से परे हैं कि कितना ये आपको चाहते हैं। तेरे बिन अब न लेंगे एक भी दम, तुझे कितना चाहने लगे हम।
तो it feels like ये पर्सन ना बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव नहीं है। आपने ये चीज़ नोटिस की होगी, ये पर्सन जब ऑनलाइन होते हैं या सोशल मीडिया पे होते हैं या चैट वगैरह पे जिस तरीके से अपने आप को एक्सप्रेस कर लेते हैं ना, पर ये पर्सन रियल लाइफ में इतना ज़्यादा खुद को एक्सप्रेस नहीं कर पाते। और ये आपकी, मतलब मैं एक चीज़ बता रही हूँ, ये आपकी हो सकता है ये आपकी शिकायत भी हो कि ये पर्सन आपको रियल लाइफ में इतना ज़्यादा मतलब अपने फीलिंग्स को बयान नहीं कर पाते हैं, ठीक है ना, इतना ज़्यादा सक्सेसफुली आपको एक्सप्रेस करके अपने आप को खोल के नहीं बता पाते हैं। लेकिन पर्दे के पीछे मैं बताती हूँ ना, जैसे कहते नहीं, जब जब मेरा दिल भी कितना प्याग पागल है, ये प्यार तुमसे करता है, पर जब जब सा, तुम सामने आते हो, समझ रहे हो, ठीक है। तो it feels like इस कनेक्शन में ना, ये कनेक्शन आपका इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है आपके पर्सन के साथ कि आपकी हाँ या ना से आपके पर्सन को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर ये गुस्सा होके चले भी गए हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर ये आपसे पीट करके चले गए हैं या फिर आपसे मुंह फेर के चले गए हैं, और इस बात का भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर ये पर्सन आपसे बिल्कुल भी बात नहीं करना चाहते। क्योंकि देखो, अभी भी अगर ये आपसे बात नहीं करना चाहते, पर ये अभी भी प्रेजेंट में है ही नहीं। This person is still clinging to the past. Number five की एनर्जी यहाँ पे आ गई, अगर आप ध्यान से देखोगे। नंबर्स बता देती हूँ, फाइव सिक्स सेवन, एक दो तीन, ओ my god, four five six seven, और फिर the source, the ripeness. देखो हो क्या रहा है आपकी रिलेशनशिप में, मैं देख रही हूँ आज से नहीं, कम से कम ना, कम से कम पिछले पाँच से छः दिन, ठीक है, चौबीस से बहत्तर घंटे से ये पर्सन आपसे बात करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है ना। इतने टाइम से ये पर्सन आपसे बात करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इनके हाथ आ रही है असफलता, ठीक है। ये जानते हैं कि एक बार ये आपके पास आए तो वो एक अलग ही समारोह होगा, वो एक अलग ही दुनिया हो जाएगी। ये जानते हैं कि इनकी जैसे बेजान बेरंग दुनिया में ना एकदम से रंग भर जाएगा, पर पता नहीं काहे ये पर्सन आपकी एनर्जी से बहुत ज़्यादा डर रहे हैं। Because देखो, they know they are clinging to the past, they know सिर्फ ये जो लक्ष्मण रेखा है उसको पार करते ही ये पर्सन आपसे बात करेंगे एक बार, तो चीज़ें आपके दिल में ये बिठा सकते हैं, अपनी गलती को आपके सामने कबूल कर सकते हैं। आपके दिल में इनके लिए जो कड़वाहट भर गई है उसको ये दोबारा से हटा सकते हैं। ये सारी चीज़ें जानते हुए भी जो चीज़ें इन्होंने पास्ट में किया, आपके कहने पर भी जो ये नहीं रुके हैं, और आपके मना करने के बाद भी इन्होंने चीज़ें बार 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 दोहराई है ना, ये चीज़ें आप, आपके पर्सन को आपकी नज़र में गिरा रही है। ऐसा लगता है हर कोई।
अपने आप को ही ये जज कर रहे हैं। हर कोई इनको ये बोल रहा है तुम उनके लायक नहीं हो, they deserve better, she deserve better, he deserve better. क्योंकि जो भी आपके कॉमन फ्रेंड्स हैं वो भी आप दोनों को जानते हैं, तो वो भी कह रहे हैं कि नहीं उनको तो कोई और अच्छा मिल जाएगा, मीन्स आपकी बात हो रही है। तो इट फील्स लाइक ये बातें आपके पर्सन के दिल में ना बिल्कुल ऐसे बैठ गई है। तो देखो यहाँ पे प्रोजेक्शंस का कार्ड आ गया है। ये पर्सन दूसरों की बातों को जब जब ये सुनते हैं ना, तब तब इनको लगता है कि हर कोई झूठ बोलने में लगा हुआ है। तब तब इनको ऐसा लगता है कि इनके अंदर कुछ तो है जो आपसे इतनी गहरे तरीके से जुड़ा हुआ है जो आप दोनों को अलग नहीं होने दे रहा। आपके पर्सन दूसरों की बातों को नहीं मानना चाहते, दूसरों की बातों में नहीं आना चाहते, और यही इनकी सच्चाई है गाइज। ये दूसरों की बातें सुनना नहीं चाहते, क्योंकि दूसरों की बातें जब जब सुनते हैं इनको ऐसा लगता है कोई है डेविल एनर्जी जो आप दोनों को अलग करने की कोशिश कर रही है, जबकि रियलिटी ऐसी नहीं है। देखो ये पर्सन कैसे ही अपनी सोच के विक्टिम बने हुए हैं। ऐसा लगता है कि तिजोरी और खजाना इनके हाथ में ही है। बात करना, कम्युनिकेशन करना इनका खुद का फैसला है, क्योंकि इनका दिल यही चाहता है। पर ये दूसरों की बातों में आने की वजह से अपने आप को ही छुरा घोंप रहे हैं। इसे बोलते हैं सेल्फ सैबोटाजिंग। ये ब्लॉकेज जो दिखाई दे रही है ना, जो डिले की जो ब्लॉकेज दिखाई दे रही है वो कुछ भी नहीं है, पर आपके पर्सन की तरफ से ये आपके पर्सन का कर्मा ही है। आप एक दूसरे को इतने अच्छे तरीके से प्रोजेक्ट कर रहे हो कि ऐसा लग रहा है कि जो रीडिंग में मैं बता रही हूँ ये आप पहले से ही जानते हो। ऐसा लग रहा है कि ये आपके पर्सन की ही एनर्जी है, आपके पर्सन की एनर्जी है ये, और ये पर्सन अपने आप को बेटर करना चाहते हैं। ऐसा लगता है कि वो खुशियों की चाबी वो उनके पास ही है, पर ये खुद को ही रोक रहे हैं, खुद के रास्ते में ही ये खड़े हैं। Because they know their intensity. कुछ तो है जो इनके अंदर से आता है, कुछ तो है जो दूसरे चाह कर भी नहीं रोक सकते, बिकॉज द सोर्स, आप देख लो, ये जानते हैं कि इनकी खुशियों का पिटारा, इनके खुशियों का ज़रिया आप हो। आपसे बात करना यानी कि सिर्फ लव लाइफ में नहीं, आपसे बात करना यानी कि अपनी, अपनी ज़िंदगी में एक, एक इम्प्रूवमेंट लाना, अपने करियर में इम्प्रूवमेंट लाना। एज अ पर्सन भी ये पर्सन बहुत ज़्यादा निखर से जाते हैं। पता है इनकी लव लाइफ ऐसी है कि इनको बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस देती है, इनकी लव लाइफ ऐसी है इनको बहुत ज़्यादा you know आगे बढ़ने में हेल्प करती है। तो ये जो आपकी जो इम्पोर्टेंस है ना इनकी लाइफ में ये है। अब देख लीजिए किस तरीके से सक्सेस का कार्ड आ गया है। सक्सेस का कार्ड और राइपनेस का कार्ड मुझे साफ बता रहा है। जैसे कहते नहीं है, वो सिकंदर ही दोस्तों कहलाता है। अपने फियर्स को सामने करने वाले हैं ये पर्सन। आप खुद देख लो प्रोजेक्शंस देखो, इनको ना बस लक्ष्य दिखाई दे रहा है, लक्ष्य है, हर हाल में पाना है, हर हाल में इनको अपना बनाना है आपको। देखो अबंडेंस और यहाँ पे सन मून की एनर्जी है और यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन भी मुझे साफ बता रहा है कि ये पर्सन ना अगले 24 घंटों में अपने फियर का सामना करने वाले हैं। बिकॉज they know ये जो ना अपने आप को बहुत ज़्यादा प्रिपेयर कर रहे हैं, अपने आप को ये समझा रहे हैं कि ये जो डर है ना वो सारा का सारा इल्यूजन है। एक बार ये डर गायब हो जाएगा, एक बार ये जहन से निकल आएगा, उसके बाद मुझे अपने पर्सन से बात करके देखो ये काले बादल छंटते हुए नज़र आ रहे हैं। आपके रिश्ते में ऐसा लग रहा है कि अभी जो करंटली ये पर्सन इतना डिप्रेस्ड है ना, अगले 24 घंटे के बाद जब एक बार बात कर लेंगे तो ऐसा लगेगा अब दोनों की खुशियाँ वापस मिल गई है। भगवान जो ईश्वर हैं वो आपकी झोली में दोबारा से खुशियाँ डाल रहा है and on the top of the world आप फील करने वाले हो। इट फील्स लाइक जो इतना वेट था आपका 2023 जो है पूरा सफल होने वाला है। About 2024 it feels like it feels like energies are flowing. आपको कोई कोशिश करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही। ऐसा लग रहा है जो बीज आपने पहले बोए थे उसका फल आपको मिलने जा रहा है और ये फल बहुत मीठे हैं गाइज, ये फल बहुत मीठे हैं। ये आपके इंतज़ार का फल है, ये आपके डेडिकेशन का फल है, ये आपकी लॉयलिटी का फल है जो इस पर्सन को अब दिखाई दे रहा है। कोई झूठ नहीं बोल रही हूँ मैं, पूरी तरीके से ये पर्सन आपके पास आकर ही रहेंगे, इस कनेक्शन को फुलफिल करके ही रहेंगे। क्योंकि देखो अंधेरे में है ये पर्सन, पर जब भी ये पर्सन अकेले में सोचते हैं, अपना फ्यूचर आपके साथ इमेजिन करते हैं, दे कैन फील लाइक एक एक पुश है, एक मोटिवेशन सा है जो इनको आपकी तरफ खींचता है, आपको इनकी तरफ जाने के लिए एक प्रोत्साहित करता है। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस गाइज, ये पर्सन अपने फियर को बिल्कुल फेस करके, अपने फियर्स को पूरी तरीके से हटा कर ये अपने प्यार को लेने आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे एनर्जी साफ है, होगी प्यार की जीत। ये रीडिंग कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। ये पर्सन आपके पास कोई मैसेज या कॉल ड्रॉप कर सकते हैं और ये पर्सन अपने पास्ट की एनर्जी को खुद ही हराएंगे, आप देखना आपके सामने की बात होगी, बिकॉज जो ये अंदर अपने चेंजेस ला रहे हैं वो ट्रांसफॉर्मेशन ये आपको दिखा के ही रहेंगे। और ये ट्रांसफॉर्मेशन और ये एनर्जी बहुत इंटेंस है। Very deep love reading, oh my goodness. कैसी लगी रीडिंग बताना ज़रूर। किस किस को फुल रीडिंग और बहुत डिटेल रीडिंग चाहिए, लंबी रीडिंग एटलीस्ट कितने मिनट्स की, ठीक है, बताइएगा ज़रूर। मिलती हूँ अगली रीडिंग में एक न्यू एनर्जी के साथ। फीडबैक दे के ज़रूर जाना। Bye bye.